तो देखिए आपका दूसरा सवाल है, दिए गए द्विघात समीकरणों के मूल द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात कीजिए। और फिर देखिए इसमें तीसरा सवाल है, इसके पहले हम लोग दूसरे सवाल में पहले और दूसरे सवाल को हल कर चुके हैं और आज के इस वीडियो में तीसरे सवाल को हल करेंगे। तो द्विघाती सूत्र का उपयोग करके इस द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे आप यहाँ पर देखिए, द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना करेंगे। से तुलना करने पर, आप सेंटेंस को पूरा लिख लीजिएगा, a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना करने पर जब हम तुलना करेंगे तो हमें देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, चार है, और यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, ए है, तो ए बराबर हो जाएगा चार और बी बराबर हो जाएगा आपका एक्स का गुणांक क्या है यहाँ पे minus four under root three, b बराबर क्या है यहाँ पर फोर अंडर रूट थ्री और माइनस लगा है तो आपका माइनस हो जाएगा। और यहाँ पे एक्स का गुणांक बी था तो हमने बी लिख लिया, बी बराबर minus four under root three, ये हो जाएगा बी बराबर। और आपका सी बराबर देखिए सवाल में क्या दे रखा है, प्लस तीन, तो आपका हो जाएगा तीन। और फिर क्या करेंगे यहाँ पर देखिए, हम सबसे पहले क्या करेंगे, द्विघाती सूत्र से हल करना है इसको, तो सबसे पहले हम b square minus four a c का मान निकालेंगे। तो आपका देखिए b square minus four a c, b square minus four a c का मान देखिए कितना आता है। अगर जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होगा तभी हम द्विघाती सूत्र का प्रयोग करके इसको हल करेंगे, तभी आपको वास्तविक मूल मिलेंगे। तो देखिए आपका बी स्क्वायर, तो बी बराबर क्या है, minus four under root three, minus four under root three, b का स्क्वायर है तो बी का स्क्वायर कर देंगे और minus four a c, minus four a c, four into a, a बराबर है चार, तो चार इंटू सी, सी बराबर है तीन, तो तीन। और आपका देखिए क्या हो जाएगा, करड़ी में थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री और चार का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा प्लस में चार चौके सोलह तिया अड़तालीस, यहाँ से हमें क्या मिलेगा, अड़तालीस मिलेगा, माइनस चार चौके सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस माइनस अड़तालीस यानी आपका जीरो हो जाएगा। यानी यहाँ पर देखिए हमें b square minus four a c का मान कितना मिला, जीरो मिला, जीरो मिला है। तो देखिए आपका b square minus four a c का मान जो है वो जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए, तभी हम द्विघाती सूत्र का उपयोग करके मूल ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर अब लिख दीजिए द्विघाती सूत्र से, द्विघाती सूत्र से, द्विघाती सूत्र क्या होता है आपका, देखिए समीकरण है four x square minus four under root three x plus three बराबर जीरो, यानी हमें यक्स का मान ज्ञात करना है। तो आपका देखिए द्विघाती सूत्र से हो जाएगा आपका x बराबर minus b under root b square minus four a c, four a c divide by होता है टू ए।
और फिर आपका देखिए क्या हो जाएगा माइनस बी, तो बी बराबर देखिए कितना है minus four under root three, minus four under root three, तो माइनस बी की जगह पर हम क्या लिख देंगे minus four under root three और plus minus under root b square minus four A C का मान कितना है भाई, b square minus four A C का मान हमने हल किया है तो आया है जीरो, तो b square minus four A C की जगह पर उठा के रख देंगे क्या जीरो, और डिवाइड बाई हो जाएगा आपका two a, two a, two into a का मान कितना है सवाल में चार है, तो टू ए चार हो जाएगा। और फिर मैं इधर हल कर लेता हूँ, तो आपका देखिए यक्स बराबर हो जाएगा, जब ये बाहर जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा आपका बाहर फोर अंडर रूट थ्री और आपका plus minus under root zero और डिवाइड बाई हो जाएगा आपका कितना चार दूनी आठ, चार दूनी आठ। और यहाँ पर देखिए आप एक बार प्लस चिन्ह ले लीजिए और एक बार माइनस चिन्ह ले लीजिए, तो आपका देखिए प्लस चिन्ह लेने पर, प्लस चिन्ह लेने पर, जब प्लस चिन्ह लेंगे तो आपका देखिए सेंटेंस को पूरा लिख लीजिएगा, प्लस चिन्ह लेने पर, प्लस चिन्ह लेने पर यक्स बराबर हो जाएगा आपका चार अंडर रूट थ्री, इसमें जीरो को जोड़ेंगे, जीरो का वर्गमूल आपका जीरो ही होगा। यहाँ पर देखिए एक स्टेप लिख लीजिए, आपका जीरो का वर्गमूल आपका जीरो ही हो जाएगा, तो यहाँ पे जीरो लिख लीजिए, अंडर रूट जीरो का वर्गमूल हमने यहाँ पे जीरो कर दिया, तो आपका देखिए four under root three plus minus zero हो गया। प्लस चिन्ह लेने पर आपका यक्स बराबर हो जाएगा फोर अंडर रूट थ्री, इसमें जीरो जोड़ेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो आपका बटे आठ है तो आठ हो जाएगा, चार दूनी आठ, यानी आपका देखिए under root three by two आया। और फिर एक बार माइनस चिन्ह लेने पर, माइनस चिन्ह लेने पर, माइनस चिन्ह लेंगे तो आपका क्या हो जाएगा यक्स बराबर, यक्स बराबर हो जाएगा four under root three, four under root three और माइनस जीरो है, माइनस जीरो यानी इसमें से जीरो को घटाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और डिवाइड बाई एट, चार दूनी, तो देखिए यहाँ से भी आपको क्या मिलेगा under root three by two. तो देखिए आपका यक्स का दो मान हमें मिला और दोनों समान है, दोनों क्या है समान है, तो लास्ट में आपको लिख देना है अतः दिए गए द्विघात समीकरण के मूल under root three by two comma under root three by two है। आपको लास्ट में लिख देना है अतः दिए गए द्विघात समीकरण के मूल under root three by two comma under root three by two है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अगले सवाल को हल करते हैं। और आपको सवाल समझ में आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। और फिर देखिए दूसरे में चौथा सवाल है two x square plus x plus four बराबर जीरो, इस द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करना है और वो भी द्विघाती सूत्र का उपयोग करके। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना करने पर, इस द्विघात समीकरण से इस द्विघात समीकरण का तुलना करेंगे। जब तुलना करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक ए है, तो ए बराबर यहाँ पे एक्स स्क्वायर गुणांक कितना है दो है, तो दो हो जाएगा, और बी बराबर हो जाएगा यहाँ पर एक, एक्स का गुणांक एक है, और सी बराबर आपका हो जाएगा प्लस चार, सी बराबर क्या हो जाएगा प्लस चार।
और फिर इतना मिल गया तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, b square minus four A C का मान निकालेंगे। सबसे पहले हम द्विघाती सूत्र लगाने से पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पर b square minus four A C का मान निकालेंगे। तो b square minus four A C बराबर क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर, बी का मान कितना है एक, तो एक का स्क्वायर करेंगे और minus four A C, four A, A का मान दो और सी का मान है चार, और फिर इसको हल कर लीजिए, एक का स्क्वायर एक माइनस चार दूनी आठ, आठ चौके बत्तीस, और फिर यहाँ पर देखिए माइनस बत्तीस में से एक को घटाएंगे माइनस इकतीस। यहाँ पर देखिए b square minus four A C का जो मान है ऋणात्मक आ रहा है, क्या आ रहा है, ऋणात्मक आ रहा है। तो देखिए आपका द्विघाती सूत्र लगाने के लिए हमें जो कंडीशन होनी चाहिए वो आपका ये होनी चाहिए, b square minus four A C is greater than zero या is equal to zero, is greater than is greater than zero या इक्वल टू जीरो, यानी b square minus four A C का मान जीरो के बराबर होना चाहिए या जीरो से बड़ा होना चाहिए, तभी आपका द्विघाती सूत्र का उपयोग करके हम द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करेंगे। यहाँ पर देखिए हमें b square minus four A C का मान क्या मिला है, जीरो से कम मिला है, माइनस में मिला है, ऋणात्मक मिला है, इसलिए इस द्विघात समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं होगा। तो आपको लास्ट में लिख देना है, अतः इस द्विघात समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं होंगे, आपको लास्ट में ऐसा लिख देना है। तो ये देखिए दूसरे सवाल के सभी पार्ट को हमने हल करके बता दिया। आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो वीडियो को स्टॉप करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी तरह के वीडियो का अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए।